जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका आप सबके अपने YouTube platform global speaking centre पर। और सबसे पहले संपूर्ण देशवासियों को मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामनाएं। आज चूंकि देश का एक बहुत बड़ा पावन पर्व है और इस पावन पर्व पर सभी देशवासी बड़ी हर्षोल्लास से मना रहे हैं, इसमें कोई कहीं शक नहीं है। जी, आप सभी को पुनः एक बार मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामनाएं। जितने भी लोग आज के इस सेशन को देखेंगे, मैं आपको थंबनेल के माध्यम से बता दिया हो गया होगा। जी, जितने भी बच्चे आज देखेंगे, इसमें हर कंपटीशन के लिए मैं शायद ना लिख पाया हूं जी, बहुत सी बातें मैं नहीं लिख पाया हूं, लेकिन ये जरूर बताऊं कि ये क्लास इतनी इंपॉर्टेंट है जो यूपी टेट, यूपी टेट जी, UP S TET, TGT, PGT, KVS PRT, KVS PRT, जो केवीएस की परीक्षाएं जो लोग भरे हैं प्राइमरी के लिए KVS, TGT के लिए और KVS PGT, PGT के लिए जितने भी लोग भरे हैं, आप संपूर्ण दोस्तों को, संपूर्ण लाइव पढ़ने वाले बच्चों को, संपूर्ण देशवासियों को जी खिचड़ी धोधा लाई सबकी ढेर सारी शुभकामनाएं, यानी मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामनाएं। जी, आज हम लोग के साथ बहुत लोग जुड़ रहे हैं, बड़ी खुशी हो रही है। हमने तो सोचा कि ये बच्चे इस क्लास को बहुत सीरियस नहीं लेते, चूंकि मैंने रात में मैं जब वॉच कर रहा था हाई स्कूल और इंटर की पूछे प्रश्नों को जो जो 2022 में पूछी हैं, तो मैंने पाया कि वे प्रश्न सबसे ज्यादा पूछे गए हैं। जी, वे प्रश्न जो सबसे ज्यादा पूछे गए हैं, जो FIGURE OF SPEECH से रिलेटेड हैं, पोएम्स में वो कौन से FIGURE OF SPEECH पूछे गए हैं, इस पर वो सारे सवाल बनते नजर आए थे। और बहुत से बच्चों को पहचानने की जी पहचानने का जो ढंग होता है थोड़ा सा नहीं मालूम। सर जी तिल का धोधा खा लीजिएगा। अच्छा, देखते हैं कब खिलाते हैं आप तिल का धोधा। जी, happy Makar Sankranti all of you. जी, सभी दोस्त जुड़े हुए हैं। आज की क्लास चूंकि चाहे वो नाइन्थ की हो, टेंथ की हो, एलेवेंथ की हो, ट्वेल्थ की हो, जी, साथ साथ TGT, PGT, UP TET, KVS सभी क्लासों के लिए उतनी ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की क्लास एक बेहतरीन टॉपिक के अंतर्गत हम लोग पूरा करेंगे जी। और इस बेहतरीन टॉपिक के रहने दीजिए, मिल गया। आज हम लोग पढ़ेंगे FIGURE OF SPEECH. सबसे पहले हम बिना लेट किए, क्योंकि figure of speech, figure of speech यानी वाक्य के भेद। क्या होता है बाबू? वाक्य के भेद, भेद कह सकते हैं, या अगर हम इसको और शुद्ध शब्दों में बात करें, जो हम इसका अर्थ निकालते हैं, उसे कह सकते हैं अलंकार। क्या कह सकते हैं भाई? अलंकार। आज आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है, क्योंकि अलंकार टॉपिक जी। हैप्पी मकर संक्रांति विकास वर्मा जी, शर्मा जी, अर्चना शर्मा जुड़ गई हैं, अमीषा पटेल जी। आज की क्लास में हम सीखेंगे राइम स्कीम किसे कहते हैं, FIGURE OF SPEECH किसे कहते हैं, क्योंकि अक्सर हर बड़ी परीक्षाओं में जैसे सीटेट हुआ है, इसमें दो लोग बताए थे कि सर ये राइम स्कीम आया था, हम लोग समझ ही नहीं पाए ये क्या कह रहा है। तो लोग हल्के में ले लेते हैं किसी भी टॉपिक को और लास्ट में चल के वही टॉपिक उनके लिए खतरा बन जाता है जी। तो देखिएगा, अगर हम बात करें तो FIGURE OF SPEECH की, तो FIGURE OF SPEECH जो होता है, जिसको हम लोग अपने भाषा में अलंकार कहते हैं, उसकी कई डिफिनीशनें बड़े-बड़े विद्वानों ने दिया है। और एक बार शेयर जरूर कर दीजिएगा आप लोग जी। शेयर कर देंगे तो शेयर करने में कुछ नहीं जाता है किसी का, थोड़ा लगे हाथ मैं भी शेयर कर दूं पहले, क्योंकि मेरे भी बच्चे कुछ आलसी किस्म के हैं, शायद वो जी, शायद वो सर लाइव आ गए जी। जब तक शेयरिंग नहीं पाते हैं तब तक केयरिंग कहाँ होती है जी। चलिए, बहुत लोग शेयर करने के चक्कर में इधर उधर हो रहे हैं। चलिए, आफरीन आ गई हैं, यूपी मंजेश आ गए हैं, हेलो सर। श्रेया सिंह शुरू से ही जुड़ी हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। अभय सोनी आ गए हैं। आज की क्लास यादगार क्लास बना दीजिए आप लोग, क्योंकि आज मकर संक्रांति पर आप सभी लोग घर उपस्थित हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं FIGURE OF SPEECH की। FIGURE OF SPEECH होता क्या है, जिसे हम लोग हिंदी में अलंकार कहते हैं। तो अलंकारों का प्रयोग हम, हाँ, अलंकारों का प्रयोग हम भाव प्रकाशन की शोभा बढ़ाने के लिए किए करते हैं। यानी जिस प्रकार आभूषण से स्त्रियों की शोभा बढ़ जाती है, ठीक उसी प्रकार अलंकार से भाव प्रकाशन यानी काव्य रचना में और सुंदरता आ जाती है, उसकी शोभा बढ़ जाती है, जिससे उसकी भाषा में सरलता, नवीनता, माधुर्य या सौंदर्य को अलंकारों के माध्यम से बताया जाता है। जी, मैं बार बार आप लोगों को बताऊं कि अलंकार किसे कहते हैं। Abhay Kumar Gupta ji good morning, good morning बाबू। आज की क्लास मैं बताऊं कि आज की एक बेहतरीन क्लास है जो आप लोगों की बोर्ड में कई बार पूछे गए अगले बार सवाल, और बच्चे जिन बच्चों को दो नंबर कम लगते हों उन बच्चों के लिए मैं बताऊं कि एक एक परसेंट से एक एक नंबर से परसेंट आपका क्रिएट होता है। तो अगर अंग्रेजी की बात करें तो हम कह सकते हैं कि a figure of speech is a deviation from the ordinary use of words with a view to increasing their effect. यानी FIGURE OF SPEECH के माध्यम से हम एक सामान्य शब्द को विशेष की तरफ ले जाते हैं। यानी FIGURE OF SPEECH के माध्यम से हम किसी भी विशेष सामान्य शब्द को विशेष बताते हैं और उसकी काव्य अभिव्यक्ति में उसकी शोभा बढ़ाते हैं, भाव प्रकाशन की शोभा बढ़ाते हैं। जी, अगर हम इसकी बात करें, जितने भी बच्चे जुड़ रहे हैं प्लीज शेयर कर, कर दीजिएगा आप सभी लोग। जी, सभी लोग शेयर कर दीजिएगा। जी, आज बिना देर किए हम शुरू करेंगे क्योंकि हमारे लिए जो बच्चे वेट कर रहे हो या जो पढ़ रहे हो वो पढ़ेंगे। चलिए सबसे पहले बात करते हैं अलंकार। यूं तो 125 से भी प्लस होते हैं, चूंकि अलंकार होते क्या हैं समझ लीजिए कि पूरी किताबें कई राइटरों ने इस पर लिखी हैं। जी, कुछ ने तो ये बताया है कि अलंकार बहुत होते हैं, किसने एक एक वर्ड से बताया गया है कि अलंकार क्या है। देखिए, चूंकि पोएट्री के फील्ड में, ड्रामा के फील्ड में, फिक्शन के फील्ड में, सारे फील्ड में हम लिटरेरी टर्म्स का प्रयोग करते हैं और उन्हीं लिटरेरी टर्म्स में से कुछ को अलंकार की श्रेणी में किनारे किया गया है, बनाया गया है। यूं तो बहुत सारे अलंकार हमारे सिलेबस में है, मैं बताऊंगा भी अंतिम तक जो जुड़े रहे कि जैसे मान लीजिए कि पन अलंकार क्या होता है, जिसे हम श्लेष कहते हैं जी, कनक कनकते ऐसे करके, क्या hyperbole क्या होता है, ये एंटीथेसिस क्या होता है, ट्रांसफर एपिटेफ क्या होता है। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे जो अलंकार हमारे सिलेबस में प्रेस्क्राइब्ड हैं, जो अलंकार हमको दिए गए हैं, उन अलंकारों के बारे में, और हम उन अलंकारों को आराम से समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले उन अलंकारों की श्रेणी में आता है सिमली। जी, सिमली जिसे हम लोग उपमा कहते हैं, उपमा। फिर उसके बाद आता है metaphor, ठीक है, metaphor. तीसरा metaphor मीन्स हम रूपक कहते हैं। तीसरे पर हम लोग लेते हैं पर्सनिफिकेशन को, पर्सोनिफिकेशन, जिसे हम मानवीकरण कहते हैं, मानवीकरण। जी, सबको दिखाई दे रहा है ना जी। उसके बाद आता है एपोस्ट्रोफी, ट्रॉफी, जिसे हम संबोधन कहते हैं, संबोधन। उसके बाद आता है ऑक्सीमोरॉन, ऑक्सीमोरॉन जिसे हम लोग विरोधाभास कहते हैं, विरोधाभास जी। उसके बाद हमारे पास आता है hyperbole, जिसे हम लोग अतिशयोक्ति कहते हैं, अतिशयोक्ति। और अंत में आता है ओनोमोटोपोइया, पोइया, जिसको हम लोग ध्वनि सूचक कहते हैं जी। जो बच्चे हमारे जुड़े हुए हैं, मैं उन सभी बच्चों को बता दूं कि आप सेशन को शेयर कर दीजिए। बारहवीं के बच्चे, दसवीं के बच्चे तो बिल्कुल। Munna Singh, Priyanshu Singh is back जी, स्वागत है Priyanshu. Good morning sir, happy Makar Sankranti आप सभी को। चलिए मैं लिख दे रहा हूं, FIGURE OF SPEECH की डिफिनेशन लिख दे रहा हूं जी बाबू। इसी तरह आप लोग थोड़ा सा देख लीजिएगा, कई बार लोग पूछते हैं जी। FIGURE OF SPEECH की डिफिनेशन लिखेंगे, a figure of speech, a figure of speech ji is a deviation from the ordinary, is a deviation from the ordinary ji, ordinary use of word with a view, ordinary use of words with a view, ध्यान रखिएगा एक भी मिस नहीं होना चाहिए, to increasing their effect, to increasing, to increasing their effect, increasing I से लिखा जाता है, इंक्रीजिंग देयर इफेक्ट, इफेक्ट। हाँ, a figure of speech use a deviation from, deviation form, deviation form लिखना, from the ordinary use of words with a view to increasing their effects. यानी अगर हम बात करें तो ए FIGURE OF SPEECH का प्रयोग हम उन, अ, शब्दों की भावाभिव्यक्ति के लिए या भावाभि-, भाव प्रकाशन की शोभा बढ़ाने के लिए करते हैं। इसमें सबसे पहले सिमिली, दूसरा metaphor, तीसरा पर्सनिफिकेशन, चौथा अपोस्ट्रोफी, पांचवा पर ऑक्सीमोरन और छठवां hyperbole और सातवां ओनोमोटोपोइया का प्रयोग किया जाता है जी। और हम और भी बताएंगे, लेकिन पहले क्लास के, अ, रुचि के हिसाब से बात की जाएगी, क्योंकि पहले बोर्ड में बैठने वाले बच्चों की बात हो जाए, उसके बाद से हम बाकी सारी चीजों पर बात करेंगे, ठीक है। चलिए सभी लोग लिख लिए हो तो बोलिए आगे बढ़ जाऊं।
जी, ये तो पहले से था, जो पहले से मैंने लिखा है उसको चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे सिमली की। जी, सबसे पहले बात होगी सिमली। सिमली आपने पढ़ रखा है मेरे भाई हिंदी में। हाँ, जो लोग इच्छुक हैं डेफिनेशन लिख सकते हैं जी। सबसे पहले बात करेंगे सिमली की कि simile is a comparison between two objects of the different types which have at least one point in common. ध्यान रखिएगा, मक-, मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामनाएँ बाबू अमन प्रजापति आपको, और साथ ही साथ दीपक कुमार, सभी लोगों को, अ, आलोक यादव, सभी लोगों को मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामनाएँ। क्लास को रुचकर बनाइए आप लोग शेयरिंग के मदद से। बहुत सारी चीजें हैं जो आप लोगों को आज सीखनी है और इतनी इजी वे में बस कॉपी कलम उठाए रखिए, डिफिनीशन लिखिएगा, एग्जाम्पल लिखिएगा, यही दो चीजों को ध्यान में रखिए तो कॉन्सेप्ट मेरा जब भी आप उसे पढ़ेंगे तो आप लोग समझ जाएँगे। ठीक है मेरे बाबू, चलिए चलिए सभी लोग देखते हैं। ये अच्छा कैसे बैक चला जा रहा है। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं simile is a comparison between two objects of different kinds which have at least one point in common. Definition की बात करें तो a simile is a comparison between, simile is a comparison between two objects, between two objects of different kinds which have, which have at least one point in common is common. ध्यान से देखिएगा, हाँ, one point in common, in common, ठीक है। इसके बाद हम थोड़ा सा एक लाइन और लिख सकते हैं कि the words are, the words as like so, the words as like so are used as comparison, comparison. थोड़ा सा देखते जाइएगा, जिनको भी लगे कि सर थोड़ा सा टफ हो रहा है। हैप्पी मकर संक्रांति। देखिए सभी लोग, शिवम सीपीआईसी, आप सभी को जिनको भी लगे कि सर थोड़ा सा भी आप अधिक जा रहे हैं या हम लिख नहीं पा रहे हैं तो आप बताइएगा। मैंने बोला कि simile is a simile is a comparison between two objects which uh, two objects of different kind which have at least one point in common. The words as like so are used for the comparison. यानी सिमली जो होता है, ठीक है, वो दो भिन्न भिन्न प्रकार की व्यक्तियों या वस्तुओं की तुलना करता है, भिन्न भिन्न दो प्रकार की वस्तुओं या व्यक्तियों की तुलना करता है जिसमें कम से कम एक गुण समान हो, जिसमें कम से कम एक गुण समान हो। यानी उपमा अलंकार दो भिन्न भिन्न प्रकार की व्यक्तियों या वस्तुओं की तुलना करता है जिसमें कम से कम एक गुण समान हो। मेरी बात समझ रहे हैं आप? जी जी। जैसे देखिएगा, हम, हमारे पास दो चीजें हैं। हम कहे कि राधा, मान लीजिए हमने लिखा राधा और यहां एक लिखा गाय, ठीक है, दो, तो ये लड़की, ये जानवर। लेकिन ध्यान रखिएगा, हम कहते हैं कि राधा गाय की तरह सीधी है। क्या बोलते हैं मेरे बाबू? राधा गाय की तरह सीधी है। तो उस कंडीशन में आप पाएंगे कि जो राधा है और जो गाय है, तुलना इसकी नहीं हो रही है कि इनमें भी एक गुण है सीधापन का, सीधापन जिसे हम लोग जेंटलनेस कहते हैं, इसमें भी एक गुण है सीधापन का, ठीक है। तो इन दोनों के, इन गुणों की तुलना हो रही है, ना कि इन दोनों की। मेरी बात समझ में आ रही है जी? तबस्सुम खातून, वालेकुम अस्सलाम बाबू। ध्यान रखिएगा, मैंने कहा कि सिमली में, फिर से सुनिएगा, सिमली में दो भिन्न प्रकार की वस्तुएं होनी चाहिए, पहला कंडीशन। हाँ, जो वस्तुएं होनी चाहिए वो दो भिन्न भिन्न प्रकार की वस्तुएं होनी चाहिए, दो अलग अलग जातियों की वस्तुएं होनी चाहिए, ठीक है। दोनों में कम से कम एक गुण समान होना चाहिए। सिमली को याद रखिए, दोनों में कम से कम एक गुण समान होना चाहिए और दोनों के बीच में समानता प्रकट करने के लिए, माने एक तरह से हम कहें कि एज लाइक सो में से किसी एक शब्द का इस्तेमाल होना चाहिए। तो कितना भी बड़ा अगर लाइन पूछ देगा पोएट्री में और जिसमें से एज लाइक सो में से कोई अगर तुमको दिख जाए तो बोल देना वो सिमली है। क्या बोल देना मेरे बाबू? सिमली है। बात समझ में आ रहा है जी? श्रेया सिंह लिख रहे हैं simile is a comparison between two objects of different kinds which have at least one points are points in common. The words as like so are used as comparison. बिल्कुल सही है बाबू। हाँ अनुष्का, बात समझ में आ रही है? तो वही मैंने आपको समझाने का प्रयास किया कि राधा और गाय दो भिन्न भिन्न प्रकार की वस्तुएं हैं, इनमें एक गुण है सीधा होना राधा में, और गाय में भी एक गुण है सीधा होना। तो हमने इनके एक गुण की विशेषता, एक गुण का तुलना किया, ना कि हम, हम राधा से राधा से गाय की समानता बता दिए। बात समझ में आ रही है जी? एग्जाम्पल के लिए हम अगर चाहें तो देखिएगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिए, एग्जाम्पल को भी लगे हाथ नोट करने का प्रयास कीजिएगा, समझने का प्रयास कीजिएगा। एक बोर्ड में लगातार पूछा गया है, she is as fresh as dew. ध्यान से देखिएगा, हाँ आप जानते हैं आकाश से ड्यू आता है, ओस आता है, ठीक, और ये लड़की है कोई, ठीक है। अब उसके बाद जी, अब यहां देखेंगे तो ये लड़की की तुलना ओस से की जा रही है। लड़की की तुलना किससे की जा रही है? ओस से। लेकिन यहां लड़की की तुलना डायरेक्ट ओस से नहीं की जा रही है, जबकि हम देख रहे हैं कि लड़की में भी एक गुण है फ्रेश होना, और इसी में भी एक गुण है फ्रेश होना, तो इनके एक गुण की तुलना कर रहे हैं, जो गुण क्या है? फ्रेश। मेरी बात समझ रहे हैं? और तुलना करने वाले शब्द, तुलनात्मक शब्द हमारे पास क्या मिल गया है बाबू? एज मिल गया है। कितने लोगों को मेरी बात समझ में आ रही है? आ रही है? सबको समझ में आ रही है जी? मैंने कहा जी, ध्यान से देखिएगा जी, जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं, मैं बताऊं कि yes sir, Pooja Verma yes sir, Anushka Chauhan yes sir. एक बार और चलो दूसरा एग्जाम्पल बताते हैं बाबू, दूसरा एग्जाम्पल बताते हैं। चलो डिफिनीशन मिटा दूं ना, चलिए डिफिनीशन मिटा देते हैं, तभी तो मजा आएगा एग्जाम्पल पढ़ने में। जब डिफिनीशन नहीं रहेगा तो एग्जाम्पल पर मजा आएगा, <laughs> डिफिनीशन पढ़ने में मजा आएगा, क्योंकि जगह भी तो हमको बचानी है जी मेरे भाई, जगह भी बचानी होती है। चलिए आप सबको बताऊं कि ये क्लास इतनी इंपॉर्टेंट है कि अगर इस क्लास को एक बार देखा कभी भी परीक्षा से पहले तो आपका टेंशन खत्म। जी जितने भी लोग जुड़े हैं आपका टेंशन खत्म। अब मान लीजिए कि हम ऐसे लिखें, Sheila is as beautiful as, ठीक है, द मून। ठीक, शीला इतनी सुंदर है जितनी कि चांद। यहां देखिएगा तो शीला की तुलना किससे की जा रही है बाबू? चांद से। शीला की तुलना किससे की जा रही है? चांद से। अब आपको ध्यान देना है, मैंने यही बताया आपको कि सिमिली में होगा क्या जी, हर फेस वॉज लाइक, बिल्कुल अब है वही एग्जांपल मैंने अभी लिखा है कि Sheila is as beautiful as the moon. ठीक है, शीला की तुलना हो रही है मून से। तुलना करने वाले शब्द कौन कौन हैं? एज। तुलना करने वाले शब्द क्या आए हैं? एज। लेकिन सुंदर बताया जा रहा है, यानी कि शीला जो है एक मानव जाति है और एक ये प्लेनेट है, समझ रहे हैं, सैटेलाइट है, उपग्रह है, दोनों अलग अलग वस्तुएं हुए, लेकिन दोनों में एक गुण समान है कि ये भी सुंदर है और ये भी सुंदर है। कितने लोगों को अब मेरी बात समझ रहे, समझ में आ रही है? समझ में आ रही है? चलिए चलिए लिखिएगा। ठीक, माधुरी Madhuri is as beautiful as Aishwarya, चाहे मान लीजिए लिख दिए शिल्पा, शिल्पा, दीपिका, कुछ भी लिख सकते थे हम जी। अच्छा, इसमें बताना है आपको कौन सा अलंकार है, इसमें कौन सा अलंकार है। आधा टेंशन आपका यहीं खत्म हो जाएगा। हैप्पी खिचड़ी भी के सैडो जी, धोधा भी मुबारक हो, तिल लाई जो भी कुछ समझते हैं वो सब मुबारक हो आपको। चलिए चलो बाबू बताओ। सर आदित्य यादव सर नहाने जा रहे हैं, है सुबह नहा लेना, रुको। <laughs> नो FIGURE OF SPEECH अब है, वेरी गुड, अच्छा प्रयास है। सिमली, सिमली वाले लोग सदैव गलत हो रहे हो। चार लोग बताए हैं सिमली गलत है, अनुष्का चौहान गलत है, आदित्य ठीक है सर। पढ़ लो बाबू, ये क्लास फिर लौट के आने वाला नहीं है, बाद में कोई पढ़ते नहीं। पूजा वर्मा गलत है बाबू। हाँ एक बात सुनो, सिमली जितने लोग बता रहे हो यही गलती होता है, क्योंकि तुम्हारे पॉइंट ऑफ व्यू से नो FIGURE OF SPEECH, क्योंकि तुम्हारे सिलेबस में सात हैं, लेकिन दस दस से पूछता है, मैं अभी अंत में बता रहा हूं, लेकिन तुम्हारे पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें कोई नो FIGURE OF SPEECH है अभय बाबू। लेकिन एक बात आपको बताऊं कि इसमें भी FIGURE OF SPEECH है। देखो ध्यान से, माधुरी जो है ह्यूमन है और शिल्पा भी ह्यूमन है, और मैंने जो सिमली बताया सबसे पहले उनका आंसर सुनो। जो सिमली बताए हैं वो गलत कैसे हैं बाबू? मैंने बोला कि simile is a comparison between two objects of different kinds. Simile जो होगा वो दो भिन्न भिन्न प्रकार की वस्तुओं में तुलना करता है। अब पूजा भी लड़की है, शिल्पा भी लड़की है और माधुरी भी लड़की है। इस कंडीशन में ये दोनों लड़कियों की ही तुलना हो जा रही है। तो जब तुलना एक ही जात या एक ही वर्ग में होगा, कौन है? जब तुलना एक ही जात या वर्ग में होगा तो वहां पर छोड़ दीजिए कुछ भी, बस चलेगा वो, आप उसको डिस्टर्ब मत, बस काटते रहिएगा उनका फोन, ठीक। तो तुलना जब एक ही वस्तु या जाति में होगा तो वहां जानते हैं एक कंपैरिजन अलंकार होता है। कौन सा होता है? कंपैरिजन। हाँ ध्यान में रखना, जब देख लेना इधर भी एक ही जात या बस, ए, बस, जात की वस्तुएं हैं और इधर भी एक ही, एक ही प्रकार की वस्तुएं हैं, तो उसमें क्या करेंगे आप? जी समझ में आ गया सर जी बिल्कुल बाबू। जहां कॉन्सेप्ट मैं बताया तो कि आपको कभी जीवन में FIGURE OF SPEECH पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर थोड़ा सा हमारे साथ अटेंशन दे दिए। चलो चलो एक और एग्जाम्पल लिखते हैं, लिखते जाइएगा समझते जाइएगा। हाँ ये ध्यान में रखो, एज लाइक सो आएगा तो सिमिली होगा, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। बस ये देखना चाहिए कि जिससे जिससे तुलना हो रही है वो डिफरेंट काइंड के हैं कि नहीं, वो ऑब्जेक्ट जो है, वस्तु जो है वो डिफरेंट काइंड के हैं कि नहीं। चलिए एक और एग्जाम्पल हम लेते हैं। हाँ, thy soul was like a star and dwelt apart. Thy soul was, soul माने आत्मा यहाँ से मतलब है, thy soul was like a star, like a star. इसके बाद लिख सकते हैं कि dwelt apart, and dwelt apart, and dwelt apart. एक पोएम है डफोडिल जी, वहाँ से भी इस तरह की, यस सर समझ गए, अब समझ में आ गया है सर, ठीक है। तो इसमें कौन सा अलंकार होगा बताइए? हम्म, इसमें कौन सा अलंकार होगा? सिमली, इबराना बोल रही हैं सिमली, बिल्कुल सही है बाबू। इस बार, इस बार आप लोगों को गलत नहीं है। देखिए उसकी आत्मा आई स्टार दोनों अलग अलग हो गई और तुलना करने वाला शब्द लाइक, इसलिए ये क्या होगा? सिमली। कुछ फेमस सिमलियाँ हैं, कुछ फेमस सिमलियाँ हैं जो अक्सर प्रयोग की जाती हैं, आपकी कविताओं में प्रयोग की गई हैं। दसवीं, नौवीं, मैंने तीन, बारहवीं में तीन चीजों में से छांटा है। मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा। हाँ, जैसे हम कहते हैं कि as cute as a kitten, as cute as a kitten, fog नामक चैप्टर से निकल के अगर इस तरह की सेंसेस आएँगे तो as cute as a kitten माने वह बच्चा किसी से तुलना की जाएगी कि बच्चा इतना क्यूट है जैसे कि बिल्ली का बच्चा होता है। एज क्लियर एज क्रिस्टल, हाँ ये बिल्कुल एज एज ठीक, as blind as a bat, as tall as a giraffe, as sweet as a sugar, as happy as a calm, as though as leather, ये सारी चीजें आप बोल सकते हो। मेरी बात समझ रहे हो मेरे भाई जी? जब एज एज के बीच में जी आप देखेंगे तो उस कंडीशन में जी मैथ से हमारे सर सखवनिया से मैथ टीचर जुड़ गए हैं, स्वागत है सर आपका। आप देखिएगा कंपैरिजन, मैंने एक शब्द किया कि comparison of two things of same kind. Simile क्या था? हाँ, एक comparison between two objects of different kind. लेकिन कंपैरिजन अलंकार क्या होता है? A comparison is of two things of the same kind. जैसे मैंने बोला ना राधा और माधुरी और शिल्पा की बताई थी जी। चलिए कोई दिक्कत हो रही है? सिमली समझ में आया? सिमली का कैरेक्टराइजेशन आपको एक बार पुनः बोल देता हूँ जो लोग सिमली लेट से सुन रहे हैं। मैंने बोला कि simile is a comparison between two objects of different kind which have at least one point in common. The words as, like, so are used for the comparison. बिल्कुल समझ में आ रहा है? यानी अगर पहचान की बात करेंगे तो ध्यान में रखिएगा जी, ध्यान में रखिएगा कि जो सिमली में तुलना करने वाली चीजें हैं, यानी वस्तुएँ दो अलग-अलग प्रकार की होनी चाहिए, वस्तुएँ जिससे तुलना हो रही है दोनों अलग-अलग प्रकार की हो रही होनी चाहिए, उसमें एज लाइक सो आने चाहिए, उसमें क्या आने चाहिए? एज लाइक सो में से कोई एक आने चाहिए। और ये ध्यान रहे जिससे तुलना हो रही है उसमें कम से कम कोई एक गुण समान होना चाहिए, कोई एक गुण समान होना चाहिए। कोई दिक्कत है किसी को जी? लेकिन यदि तुलना एक ही जात की वस्तुओं में की गई है तो, लेकिन तुलना एक ही जात की वस्तुओं में की गई है तो वह कंपैरिजन अलंकार होगा। वो कौन सा FIGURE OF SPEECH होगा? कंपैरिजन अलंकार होगा। जैसे हम कहें कि he is as gentle as his brother, देखिएगा ध्यान से, हम कह रहे हैं he is as gentle as his brother, ध्यान दीजिएगा। तो इसमें अगर कोई आपसे पूछ दे कि कौन सा अलंकार है, हाँ खाली Khali is as huge as Ravan, ना ना देवता देवता, do you know comparison, do you know, आप लिख रहे हैं कंपैरिजन, खली भी इंसान, रावण भी इंसान था, ठीक है, ये कंपैरिजन हो जाएगा। देखिए मेरे बाबू अब बिल्कुल समझ गए हैं कंपैरिजन अलंकार क्या होगा। ही और हिज ब्रदर दोनों मानव जातियाँ हैं, इसलिए एज होते हुए भी क्या हो जाएगा जी, कंपैरिजन अलंकार हो जाएगा। सबको समझ में आ गया? सिमिली समझ में आ गया सबको? कंपैरिजन भी लगे हाथ समझ गए आप लोग? अच्छा ईमानदारी से थम्स अप दे के बताओ कितने लोगों को क्लास समझ में आ रही है? हाँ बताओ, क्लास समझ में आ रही है जी? जी पूछे हैं बाबू, आप आए नहीं और खाली आते हैं लाइव में और सुनते नहीं हैं, खाली टाइप करते हैं जी। चलिए चलिए बाबू ध्यान से पढ़िए आप लोग। हाँ कुछ लोग होते हैं जो मैं आते हैं लेकिन कुछ बच्चे तो तुरंत सुन लेते हैं कि क्या कहा जा रहा है, कुछ नहीं सुनते हैं। अगली हेडिंग हमारी होगी, हाँ न्यूज आपका सर गुड मॉर्निंग। देखिए न्यूज आज तक के, न्यूज आपके तक के संस्थापक को फाउंडर राहुल सर जुड़ गए हैं, एक कुशीनगर जिले के प्रतिष्ठित पत्रकार हैं वो जी। बहुत अच्छा मिलता है सर आपका साथ, स्नेह पाकर हम लोगों को बड़ा खुशी होती है जी। मैं चाहूँगा कि इसी तरह समाज देश हित में आप काम करते रहें और बच्चों को भी मोटिवेट करते रहें, चूंकि आप एक विद्यालय के प्रबंधक भी हैं, इसलिए आपसे उम्मीद है जी कि आप बेहतर काम करते रहें। ठीक, चलिए अब अगला टॉपिक हम पढ़ेंगे metaphor. Metaphor मीन्स होता है रूपक। रूपक जी, रूपक। रूपक क्या होता है? रूपक क्या होता है ध्यान से देखिएगा। हाँ चलिए, जो लोग टाइप करके लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं। रूपक अलंकार की डिफिनीशन, metaphor की डिफिनीशन, जितने भी बच्चे हैं metaphor की डिफिनीशन लिख सकते हैं जी। चलिए बताइए, हाँ, कंपैरिजन, कंपैरिजन अभी पीछे चल रहे हैं बाबू आप लोग। हाँ, क्या होगा ध्यान से देखिएगा जी, ध्यान से देखिएगा। हम लिखेंगे metaphor is an implied simile. सबसे छोटा definition, metaphor is an implied simile. जी, इतना ही तक आप लिख देंगे ना तो आपका डिफिनीशन पूरा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद भी अगर आप लिखना चाहते हैं तो it does it does not like simile, it does not like simile ji, it does not like simile, state that one thing is like another, state that one thing is like another, one thing is like another. ध्यान से देखिएगा, और acts as another, another और acts as another. ध्यान से देखिएगा, डिफिनीशन बहुत लोग लिख रहे हैं जी, सभी लोग लिख रहे हैं, बहुत ही अच्छा लग रहा है, बात समझते रहिएगा। यहां अगर बात हम करें तो ध्यान से देखिएगा, एक डिफिनीशन उन्होंने लिखा Shreya, Abhay Kumar Gupta, metaphor is the figure of speech in which objects are compare but words of comparison are not use. बिल्कुल सही है बाबू जी, बिल्कुल सही है कि metaphor is the figure thing compare treated as one. ये एक simple सा डिफिनीशन और भी बढ़िया सा डिफिनीशन है, आप ध्यान से देख लीजिएगा कि in the metaphor, in metaphor, in metaphor, in metaphor जी, और कहाँ है, चलिए जैसा चलिए metaphor की बात कर रहे थे बाबू हम जी, ध्यान से देखिएगा जी। सभी लोगों के कमेंट्स मैं देख पा रहा हूं। अभिषेक गुप्ता जी जुड़ गए हैं, स्वागत है बाबू। इट के बाद डज होगा ना सर, कहाँ लिखे हैं? हाँ यार गलती से बोले थे, चूंकि एक हमारे भाई हैं, इनको कोई सर कोचिंग से निकाल दिए और ये बहुत अच्छे कलाकार आदमी हैं, ये दूसरे के कोचिंग में आके बच्चों को पढ़ने नहीं देते हैं जी। और ये अगर अपना चरण लेके मेरे पास आ जाते तो मैं इनका पैर पकड़ लेता जी। ध्यान से देखिएगा। खैर सज्जन, मैं आप, अ, शक्ति के नाम से जो भी आईडी बना के, अ, कर रहे हैं आदित्य कुशवाहा जी, जी मैं अब हमसे बताते ही नहीं है भाई, और जो बात वो बताते हैं अब इससे लाइव में कैसे बता सकता हूं? आप फोन करिए ना, हम बताते हैं। मैं नंबर लिख देता हूं अपना जी, अगर आप देख रहे होंगे तो चौरानवे पंद्रह उनचास अंठावन छप्पन, किसी से फोन मांग के फोन करिए, मैं आपको बताता हूं क्या करूं। ये लाइव है ना, इसमें जिस तरह से आपको बताए हैं मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूं जी। लाइव है, लाइव में नहीं बता पाऊंगा, आप आइए ऑफलाइन आपको बताता हूं। म-, नंबर पर फोन कर दीजिए, अच्छा कुछ क्षण वेट कर लीजिए, आधे एक घंटे में आके बताऊंगा जी। मेराज जी, जी बहुत बहुत धन्यवाद शक्ति भाई, आपने मेरी भावनाओं को समझा। और बच्चों को पढ़ने दीजिए प्लीज। सिंगर अभिषेक जी जुड़ गए हैं जी, चलिए सिंगर अभिषेक जी, देखिए king of SST Shri, uh, Sujit Paswan sir जुड़ गए हैं, स्वागत है सर आपका। चलिए हम बात कर रहे थे metaphor is the things compare are treated as one and the same and the words of the comparison as like are so not used. यानी metaphor इज, ध्यान से देखना, metaphor is an implied simile, यानी metaphor जो होती है वो एक छिपी हुई तुलना, अ, छिपी हुई जी, छिपी हुई, अ, सिमिली होती है। metaphor एक प्रकार की लुप्त सिमिली होती है। यानी metaphor में अगर हम बात करें तो सिमिली में से एज लाइक सो निकाल दिया जाए तो अपने आप ही क्या हो जाता है, वो metaphor हो जाता है। यानी metaphor तुलना की जाती है। सिमिली में क्या हो रहा था पहले ध्यान से सुनिएगा, मेरी बात इत्मीनान से समझिएगा। सिमिली में क्या हो रहा था, यानी उपमा में क्या हो रहा था, दो अलग-अलग प्रकार की वस्तुएं थी, दोनों को एक मान लिया, अ, दोनों की तुलना की जा रही थी, दोनों में से कोई एक गुण समान था। इसमें क्या है कि जिससे तुलना की जाएगी उसी को वो मान लिया जाएगा। metaphor क्या होता है मेरे भाई, जिससे तुलना की जाती है उसी को मान लिया जाता है।
जिससे तुलना की जाती है उसी को मान लिया जाता है। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? जी, मैंने बोला metaphor एक प्रकार की लुप्त सिमली, सिमली होती है, जिससे तुलना की जाती है उसी को मान लिया। जैसे हम कहें कि देखिएगा, एग्जाम्पल समझने का प्रयास कीजिएगा जी। चलिए, डिफिनीशन आपने समझ लिया होगा, बस मैंने यही बोला है कि metaphor is an implied simile. Metaphor एक प्रकार की लुप्त उपमा होती है। It does not like simile state that or things is like another or acts as another, यानी ये जिससे तुलना की जाती है उसी की तरह मान ली जाती है। जैसे एक simple सा एग्जाम्पल लेते हैं, लाइफ इज ए ड्रीम। क्या लेते हैं बाबू? Life is a dream, life is a dream. ध्यान से देखिएगा, यहां तुलना की जा रही है लाइफ और ड्रीम से, लाइफ और ड्रीम से। तो जब सिमिली हम लिखते थे जी, जितने भी लोग जुड़े हुए हैं सभी लोग ध्यान दीजिएगा जी, बिल्कुल बिल्कुल। चलिए, यहां जब हम सिमिली पढ़ते थे तो क्या होता था, life is like a dream लिखते, लाइक ए ड्रीम। तो जीवन और ड्रीम अलग, लाइफ और ड्रीम अलग अलग होते और तुलना लाइक से होता, लेकिन हमने यहां किया लाइफ इज ए ड्रीम, यानी जीवन एक सपना है। हमने तुलना किया जीवन और सपने से, लेकिन जीवन को ही हमने सपना मान लिया, यानी जिससे तुलना की जाती है उसी को मान लिया जाता है, तो उसे हम metaphor अलंकार कहते हैं जी। छोड़ दीजिए बाबू, आप लोग अपना पर ध्यान दीजिए प्लीज। आप सभी दोस्तों से निवेदन है कि आप अपने पर ध्यान दीजिए। आज संडे मैं भाई के पास जा रहा हूं, देख रहा हूं उसकी समस्या क्या है जी। वो फोन भी नहीं करेगा, मुझसे बात भी नहीं करेगा, और इसकी बात छोड़ दीजिए। मैं फिर से एक बार आप लोगों से कह रहा हूं, मैंने कहा कि metaphor में जिससे तुलना किया जाता है उसी को मान लिया जाता है, समझ रहे हैं जी। जैसे हम कहें लव इज लाइफ, कुछ बच्चे कहते हैं, जानते ही नादानी में सब गलतियां कर बैठते हैं, कहते हैं लव इज लाइफ। ध्यान से देखिएगा, लव इज लाइफ। अब लव की तुलना लाइफ से की जा रही है, ठीक है, लेकिन लव को ही लाइफ मान ली जा रही है। मेरी बात समझ में आ रही है आप लोगों को? मैंने कहा लव की तुलना लाइफ से की जा रही है, लेकिन लव को ही लाइफ मान लिया जा रहा है। मेरी बात समझ रहे हैं? यानी लव की तुलना किससे की जा रही है? लाइफ से, और लाइफ को ही तुलना मान लिया जा रहा है, लव को ही लाइफ मान लिया जा रहा है। यानी metaphor में क्या होगा मेरे बाबू जी? तुलना करने वाली वस्तु को ही, ठीक है, तुलना करने वाली वस्तु को ही मान लिया जाता है। जैसे जी हम लिख सकते हैं कि the camel is the sheep of desert. क्या लिखेंगे बाबू? The camel is the sheep of desert. थोड़ा सा इसमें स्याही करिएगा।
मान लीजिए हम कहें कि the camel is the ship of desert, ऊंट रेगिस्तान का जहाज होता है, ऊंट रेगिस्तान का जहाज होता है, तो हमने ऊंट की तुलना किससे कर दी? जहाज से, रेगिस्तान के जहाज से। बल्कि हमने तुलना नहीं किया, उसको ऊंट को रेगिस्तान का जहाज भी मान लिया, ऊंट को रेगिस्तान का जहाज भी मान लिया। A R daily status, yes sir, समझ में आ गया metaphor. बात समझ में आ रही है और किसी को? जैसे हम कहते हैं Kali, Kalidas is the Shakespeare of India, Kalidas is the Shakespeare of India, तो कालिदास की तुलना हम शेक्सपियर से कर रहे हैं, लेकिन हम कालिदास को ही शेक्सपियर मान ले रहे हैं भारत का, इसलिए ये क्या हो जाएगा? metaphor. जैसे life is not a bed of roses, जीवन फूलों का बिस्तर नहीं है, तो जीवन की तुलना हम फूलों के बिस्तर से ही कर दे रहे हैं। समझ रहे हैं? कितने लोगों को बात समझ में आ गई जी? Life is not a bed of roses, what a figure of speech in this line. अभी तो बताया मेरे बाबू अभय कुमार गुप्ता, इसी की तो एग्जांपल बोला हूं कि life is not a bed of roses जो है वो metaphor है, क्योंकि इसमें भी क्या हो रहा है जी, आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें भी आपको सिमिल metaphor मिलेगा, क्योंकि जीवन की तुलना किससे की जा रही है? बेड ऑफ रोजेस से। और बल्कि लाइफ को ही हम कह दे रहे हैं कि वो बेड का बिस्तर, गुलाबों का विशेष नहीं है, गुलाबों की बिस्तर नहीं है। इसके अलावा बहुत से चीज हैं, जैसे हमको कई लोग कहते हैं life is not a, life is but a walking shadow, Macbeth कहता था जी। मैकबेथ ने एक स्टेटमेंट बोला था कि life is but a walking shadow, जीवन एक चलता हुआ परछाई है। तो उसने जीवन की तुलना वॉकिंग शैडो से की थी और उसी को मान लिया था। क्लियर है? सबको समझ में आ गया होगा तो बोलिए, मैं इसके कुछ अंतर समझाता हूं और ध्यान से सुनिएगा जी, ध्यान से सुनिएगा। मैंने कहा सिमिली और metaphor में अंतर, जो लोग अगर समझ नहीं पा रहे हो उनके लिए समझ में आ गया सर जी। अनुभव जी आ गए हैं, स्वागत है जी। यस सर गुरु जी। चलिए बस लास्ट टाइम पर जो बच्चे सिमिली और metaphor दोनों नहीं समझ पाए हों उनके लिए है लास्ट थोड़ा सा समझ लीजिए। मैंने कहा सिमिली में तुलना प्रकट करने वाले शब्द एज लाइक सो दिया होता है और metaphor में एज लाइक सो नहीं होता है। पहली बात समझ में आई, सिमिली में एज लाइक सो दिया होता है और metaphor में एज लाइक सो नहीं होता है। सिमिली में तुलना दो भिन्न भिन्न प्रकार की वस्तुओं में होता है, जिसमें से किसी एक गुण, दोनों में से कोई एक गुण होता है जो समान होता है, जबकि metaphor में जिससे तुलना की जाती है उसी को मान लिया जाता है। समझ रहे हो? यानी तुलना प्रकट करने वाले शब्दों का ही शब्द, शब्द metaphor में एज लाइक सो नहीं दिए होते हैं, बल्कि हम जिससे तुलना की जाती है उसी को मान लेते हैं। कोई दिक्कत है जी? कोई दिक्कत है बाबू किसी को? नहीं जी। निखिल पटेल, हाँ किसी को दिक्कत नहीं। आगे अगला बताऊं? हाँ बोलिए, अगला बताऊं?
चलिए नेक्स्ट, बहुत ही रुचकर है, बड़ी जबरदस्त है, आप ध्यान से देखते रहिएगा, किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने दूंगा, ये मेरी लिखित गारंटी है आप लोगों से। आज FIGURE OF SPEECH को खत्म करेंगे हम लोग, बहुत ही शानदार क्लास रहेगी जी। लोग आते हैं, लोग जाते हैं, उनके चक्कर में आप बिल्कुल ना रहें। जिनको पढ़ना है ये एक ही क्लास आपके दो नंबर के टेंशन्स को खत्म कर देगा, क्योंकि इसमें आज राइम स्कीम के भी बारे में बात करूंगा जी। चलिए अगला हमारा होगा तीसरा अलंकार। तीसरा अलंकार हम लोग पढ़ेंगे पर्सनोफिकेशन जी। ध्यान से देखिएगा, पर्सनोफिकेशन, सोनिफिकेशन, पर्सोनिफिकेशन मीन्स होता है मानवीकरण, मानवीकरण। ध्यान से देखना, एग्जाम्पल छोटा सा लेते हैं, इसकी definition. In the personification, the personification fication lifeless object are idea, abstract ideas, lifeless, ठीक है, objects are, objects are abstract ideas ji are through thought as a person having life और thought have a person having life. बहुत छोटा सा डिफिनीशन, बहुत छोटा सा डिफिनीशन, बहुत ही गजब का डिफिनीशन, ध्यान से देखिएगा जी। In the personification lifeless object are and abstract ideas, lifeless objects and, and abstract ideas are thought और thought have a person having life ji, और थॉट ऑफ, आर थॉट, थोड़ा सा जल्दीबाजी के चक्कर में गड़बड़ होता है, और thought of a person having life, ठीक है। यानी इस अलंकार की बात करें, जितने भी लोग जुड़े हुए मेरे बाबू ध्यान से देखिएगा जी। Personification is the figure of speech in which, uh, dead or lifeless object are presented as living things. बिल्कुल सही है, एक नंबर का डिफिनीशन आपने भी दिया। इस अलंकार में निर्जीव वस्तुओं या भावों को सजीव मानकर व्यक्त के रूप में वर्णन करते हैं जी। जैसे हम कहते हैं पंछी सुर में गाती हैं, भौरे गुनगुनाते हैं, समझ रहे हैं ना, नदियां पता नहीं कैसे दिखाती हैं, हवा ऐसे करके होता है ना। यानी अगर आप बात करेंगे, जैसे लोग कहते हैं तलवारों की खनक इतनी थी कि लोग कांप जा रहे थे। गोल जैसे एक सिंपली चीजों को देखें तो हम कहते हैं कि ऑफर जैसे यहाँ निर्जीव वस्तु या सज, भाव जो होते हैं उनको सजीव के रूप में व्यक्त किया जाता है। जैसे अभी अभी मैंने एक एग्जाम्पल दिया था और यहाँ देखिएगा, जैसे मैंने लिखा, मैंने लव इज ब्लाइंड, आप बताइए लव इज ब्लाइंड, और अभी पहले मैंने कुछ लिखा था लव इज लाइफ, या जी हाँ life is a dream, life is a dream. यहां आप देखें तो यहां लव इज लाइफ, जीवन को जी प्रेम को जीवन माना जा रहा था तो metaphor हो गया। लाइफ इज ए ड्रीम ये भी metaphor हो गया। लेकिन यहां ध्यान से देखिएगा लव इज ब्लाइंड, जी लव इज ब्लाइंड यानी प्रेम अंधा होता है, और अंधा होने का काम किसी सजीव व्यक्ति का होता है, समझ रहे हैं, चाहे वो इंसान हो, जानवर हो, पक्षी हो, कोई हो, जो सजीव होगा वही अंधा होगा। यानी हम निर्जीव को ही सजीव मान लिए हैं। निर्जीव लव जो है, एब्स्ट्रैक्ट आइडिया जो है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो है, उसको हम क्या मान ले रहे हैं, सजीव, क्योंकि लव अंधा होता है, यानी सजीव मान लिए हैं। तो यहाँ पर कौन सा अलंकार होगा? मेरी बात समझ में आ रही है जी? जैसे हम कहें कि opportunity knocks at the door but once, छोटी सी डिफिनीशन हम लिखते हैं, अक्सर ये बच्चे बोला जाता है, बच्चे समझ नहीं पाते हैं। हम लिखते हैं opportunity, opportunity knocks, opportunity knocks the door but once, opportunity knocks at the door, knocks at the door but once, यानी अवसर एक बार दरवाजा खटखटाता है, अवसर एक बार दरवाजा खटखटाता है। आप मेरे भाई बताओ, अवसर आके ऐसे ऐसे दरवाजा पीट देगा, ऐसे पीट देगा दरवाजा, अवसर संभव है नहीं। अवसर एक अब्स्ट्रैक्ट आइडियाज है और हम उसको सजीव मान रहे हैं कि अवसर एक बार दरवाजा खटखटाता है। इसमें कौन सा होगा जी? पर्सनोफिकेशन होगा। क्या होगा बाबू? पर्सनोफिकेशन होगा। बात समझ में आ रहा है? जैसे हम कहते हैं a lie has no legs, a lie has no legs, झूठ के पैर नहीं होते। मैंने बोला a lie has no legs, झूठ के पैर नहीं होते। समझ रहे हैं मेरी बात, समझ रहे हैं आप लोग जी? झूठ के पैर नहीं होते। अब यहां पर आप देख रहे हैं झूठ एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज है कि नहीं है, नॉन लिविंग थिंग्स है कि नहीं है, लेकिन इसको हम सजीव की तरह ट्रीट कर रहे हैं क्योंकि इसका पैर ढूंढ रहे हैं। मेरी बात समझ में आ रहा है? हाँ। कभी-कभी जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं, बहुत ही शानदार सेशन चल रहा है, आप इसका लाभ उठाएं, कोई दिक्कत हो तो हमें बताएं। मैं जानता हूं आज त्योहार का सीजन है, लेकिन क्या किया जाए, शाम वाली क्लास में हम लोग पास्ट के इंडेफिनिट पढ़ेंगे, लेकिन <clears throat> त्योहार से ज्यादा परीक्षा का सीजन है। ईश्वर ने चाहा तो हम लोग के जीवन में फिर से त्योहार आएंगे और हम लोग उसी धूमधाम से मनाएंगे, लेकिन थोड़ा सा त्योहार मनाते हुए अगर हम लोग पढ़ाई कर लेंगे तो त्योहार का भी आनंद और बढ़ जाएगा भविष्य में। Anxiety is sitting on her face. Anxiety ji, anxiety is sitting on her face, यानी चिंता उसके चेहरे पर बैठ गई। ये बताइए, लोग चिंतित लगते हैं, लोग चिंतित। Deepak Yadav good morning sir, Deepak Babu good morning ji. Experience is the best teacher, very good very good, एकदम सही example. Teacher is not teacher, experience is the best teacher, very good. यानी अनुभव जो है सबसे अच्छा अध्यापक है। अनुभव क्या है, एक्सपीरियंस क्या है, एक एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज है और उसी को हमने मान लिया है। कोई दिक्कत है किसी को? कोई दिक्कत है? समझ में आया? इसमें निर्जीव वस्तुओं या भावों को सजीव मानकर व्यक्त किया जाता है। निर्जीव वस्तुओं या भावों को सजीव मानकर व्यक्त किया जाता है। कोई दिक्कत हो तो बताइए जी। समझ गए? चलिए, हाँ, एग्जाम्पल की जरूरत नहीं ना है, experience is the best teacher, yes sir, सभी लोग समझ गए। चलिए कोई बात नहीं, जितने भी लोग जुड़े हुए हैं। <clears throat> अच्छा, मुझे उम्मीद नहीं था कि इतने बच्चे आएंगे क्योंकि त्योहारों का सीजन है और मैं तभी से देख रहा हूं कि बच्चों की संख्या लगातार बनी हुई है। लेकिन बाबू मैं क्या करूं, मजबूर हूं, क्योंकि अगर रात ही में देखे अगले साल अपने ही स्कूल के पढ़े एक बच्चा आए थे और उन्होंने, नितेश उनका नाम था, अलेक्सा के नाम से आईडी थी, और उनका, उन्होंने बड़े गर्व से आप लोगों के सामने कॉन्फेस किया कि सर ने, सर से पढ़ने के वजह से 89 नंबर हम इंग्लिश में पाए। कितने नंबर? 89 नंबर। जो लोग रात में जुड़े थे वो बता सकते हैं इस बात को। चलिए अगला हम होगा, अगला हमारे लिए हम पढ़ेंगे अपॉस्ट्रॉफी। क्या पढ़ेंगे बाबू? एपोस्ट्रॉफी मीन्स संबोधन। संबोधन, एपोस्ट्रॉफी मीन्स होता है संबोधन। संबोधन में भी वही डिफिनीशन होगा, कोई अलग से डिफिनीशन नहीं होगा, बस थोड़ा सा अंतर होता है। या ध्यान से देखिएगा जी। दिनेश कुशवाहा जी, यस सर समझ। विशाल को गुड मॉर्निंग सर जी। विशाल तुम लोगों के लिए क्लास चला रहा हूं और फिर से क्लास मिलेगी नहीं, लिखो। An apostrophe is a direct address to the dead. An apostrophe, an apostrophe is a direct address to the dead. ध्यान दीजिएगा, direct address to the dead, to the absent, to the absent or to a personified object or idea, to, to a personified object or idea. Ji, O Julius Caesar thou mighty, जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत शानदार एग्जाम्पल है। शिल्पा वर्मा जी सर, स्वागत है शिल्पा वर्मा जी। चलिए, बहुत ही अच्छा लग रहा है। देखना बाबू, हमने ये कहा आप लोगों से, आप लोगों से ये कहा कि एपोस्ट्रोफी क्या होता है, तो हम कह सकते हैं कि an apostrophe is a, an apostrophe is a direct address to the dead. माने एपोस्ट्रोफी अलंकार में हम किसी मृत्यु व्यक्ति को डायरेक्ट एड्रेस कर सकते हैं, संबोधित कर सकते हैं, ठीक, या एब्सेंट जो अनुपस्थित हैं उनको एड्रेस कर सकते हैं, या जो पर्सनोफाइड हैं यानी मानवीकृत हैं, विचार हो या वस्तु हो, उनको हम डायरेक्ट संबोधित कर सकते हैं। यानी एपोस्ट्रोफी वह अलंकार है जिसमें मृत्यु, अनुपस्थित या मानवीकृत किए हुए पदार्थ या विचारों को संबोधित किया जाता है। हम कह सकते हैं कि एपोस्ट्रोफी वह अलंकार है जिसमें मृत्यु, मानवीकृत या अनुपस्थित विचारों या पदार्थों को सजीव मानकर संबोधित किया जाता है। यानी उनके विचारों को हम क्या करते हैं, संबोधित करते हैं। जैसे मान लीजिए आप देखे होंगे, अभी एक अभय कुमार गुप्ता जी बहुत ही शानदार एग्जाम्पल हम लोगों को दिए हैं। वैसे ही हम डायरेक्ट लिखते हैं ओ डेथ, जैसे आप लोग बुजुर्गों को अपने घर के देखते होंगे, बार बार कहते हैं हे मौगतिया कहाँ बाढ़ आव, यही ना होता है जी। हम कहते हैं ओ डेथ कम सुन, कम सुन, हे मृत्यु जल्दी आओ, हे मृत्यु जल्दी आओ। चाहे हम कहते हैं ओ लिबर्टी, ओ लिबर्टी, समझ रहे हैं? Why are you so dear, where are you, why are you so dear, माने हे आजादी तुम इतने प्रिय क्यों हो, हे आजादी तुम इतने प्रिय क्यों हो। यहां देख रहे हैं, जैसे उन्होंने एक एग्जाम्पल लिखा था कि जूलियस सीजर, जी बिल्कुल, O death where thy your stings. हाँ देखिएगा, एपोस्ट्रोफी की एक क्वालिटी होती है बाबू, अगर एपोस्ट्रोफी में दो चीज नहीं मिले तो एपोस्ट्रोफी ना कह के उससे पर्सनिफिकेशन कहना पड़ेगा। ध्यान दीजिएगा आप है, जैसे आपने टाइप किया है छोटी सी मिस्टेक, हाई डेथ जो है ना, इसके बाद या तो कामा हो और नहीं तो ये संबोधन का चिन्ह हो। ओ लिबर्टी है, इसके बाद ये संबोधन का चिन्ह हो और ये नहीं हो तो इसके बाद इस नाउन के बाद कामा होना चाहिए। बात समझ में आ रहा है जी? समझ में आ रहा है? जैसे O death where are thy stings, तो ओ डेथ के बाद हमको कामा मिलता है। ओ डेथ के बाद हम क्या रखना है? कामा रखना है। कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है। सभी लोग का सही जा रहा है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं आ रही है। किसी को कोई दिक्कत हो रही है बाबू? चलिए चलिए, अगर हम इस तरह से और लिखें, जैसे पीबी शैली का एक बेहतरीन रचना थी, अगले बार जो निकाल दी गई है, उसमें कहा गया था कि ओ डेथ ओ टाइम, कहा गया था O death O time O O life on whose last step I climb, माने हे संसार, ओ वर्ल्ड, हे जीवन, ओ लाइफ, हे टाइम, यानी O time on whose last step I climb, जिनकी अंतिम सीढ़ियों पर मैं चढ़ा हुआ हूं। ये सब किसमें आते हैं? एपोस्ट्रोफी अलंकार के अंतर्गत आते हैं। अब बच्चे ये समझ रहे होंगे कि सर जी एपोस्ट्रोफी और पर्सनिफिकेशन में अंतर कैसे समझेंगे, एपोस्ट्रोफी और पर्सनिफिकेशन में अंतर कैसे समझेंगे? ठीक है, तो एपोस्ट्रोफी और पर्सनिफिकेशन में अंतर बहुत ही इजी है। हम कह सकते हैं कि पर्सनिफिकेशन जो होता है वो मानवीकरण होता है, इसमें किसी निर्जीव वस्तु या पदार्थ को सजीव मान लिया जाता है। देखो बाबू, ग्राफ के माध्यम से समझना, थोड़ा सा थोड़ा सा मेरी बात को समझना जी। मेरी बात आज यहाँ खत्म होने तक मैं दो टॉपिक बिल्कुल क्लियर कर लूंगा, चाहे एक लोग भी रहे, वीडियो को बाद में देखें, उनकी मर्जी है। मैंने कहा कि पर्सनिफिकेशन में क्या होता है, तो किसी निर्जीव को, निर्जीव को सजीव मान लिया जाता है। हाँ, निर्जीव वस्तु अथवा विचार को सजीव मान लिया जाता है, ठीक है। लेकिन एपोस्ट्रोफी में ये नहीं होता है, ठीक है। अब उसमें ये स्टेप होता है एपोस्ट्रोफी में, निर्जीव को सजीव मानना, लेकिन इसको सजीव मानते हुए संबोधित भी करते हैं, संबोधित भी करते हैं, यानी निर्जीव को सजीव मानते हैं फिर उसको संबोधित कर देते हैं। एक स्टेप आगे जाना है, कितने स्टेप जाने हैं बाबू? एक स्टेप आगे जाने हैं, समझ रहे हैं? मैंने ये कहा पर्सनिफिकेशन में डायरेक्ट किसी निर्जीव को सजीव मान लिया जाता है, लेकिन एपोस्ट्रोफी में निर्जीव को सजीव मानते हुए उसे संबोधित भी कर देते हैं, उसे संबोधित भी कर देते हैं। कोई दिक्कत है किसी को?
समझ में आ रहा है? जैसे हम कहते हैं कि Milton thou shouldst be living at this hour, माने हे मिल्टन इस समय तुम कहाँ हो, तुम्हें कहाँ होना चाहिए। तो निर्जीव है मिल्टन, मर चुके हैं, उनको सजीव मान लिया और मानने के साथ साथ उनको संबोधित भी कर दिया। मेरी बात समझ रहे हो जी? सब लोग समझ रहे हैं मेरी बात को जी? जैसे हम कहते हैं कि ओ माइटी सीजर, माने हे शक्तिशाली, dost thou live low so low, कैसे आप रहते हैं, किस तरह से आपकी जीवन है, या ब्रेक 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 यानी रुको रुको रुको, ये सारी चीजें हैं हम लोगों के साथ जुड़ी हुई हैं। नहीं समझ में आया तो बताना, समझ में आया जी सर, समझ गए, वेरी गुड। आइए एक और बेहतरीन ऑक्सीमोरम जी एग्जाम्पल अभी मैं आप लोगों को और सारे दूंगा, बस पहचान कराने के लिए मैं पूछूंगा, अंतिम में देखूंगा कौन कितना अच्छा समझा है, क्योंकि प्रैक्टिस के भरोसे डिफिनीशन समझते समय जादुई लगती है, तुरंत समझ में आता है कि जी सर समझ गए समझ गए, लेकिन अंत में जो बच्चे पढ़ते हैं, अंत में जुड़े रहते हैं, उनको पता चलता है कि हाँ भाई उनसे तो थोड़ी सी चूक हो गई, उन्हें समझ में नहीं आया, बात को समझ सकते थे वो, और उस समय बताए नहीं कि शर्म आ रही थी। लाइव चैट, चैट में बहुत से बच्चे थे। चलिए अब हम पढ़ेंगे ऑक्सीमोरम, विरोधाभास। ये बहुत गजब का है और अगर तुम देखोगे तो फंसेगा नहीं जी। हम बात करते हैं ऑक्सीमोरॉन की। ऑक्सीमोरॉन, ऑक्सीमोरॉन मीन्स होता है विरोधाभास। विरोधाभास पहले डिफिनीशन हम लिख लेते हैं ताकि हम लोगों को दिक्कत ना हो। हाँ लिख रहे हैं, in this FIGURE OFSPEECH, in this FIGURE OFSPEECH comma देंगे, two opposite quality are added to the same thing, two opposite qualities are added to the same thing, two opposite qualities are added to the same thing. यानी इस FIGURE OFSPEECH में हम एक ही व्यक्ति या वस्तु के दो परस्पर विरोधी गुणों को व्यक्त करते हैं, गुणों को दिखाते हैं। जी मेरी बात समझ रहे हैं जी? आप देखे होंगे कि इस अलंकार के माध्यम से जी, जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं, oxymoron is a figure of speech which two opposite ideas are put together. बिल्कुल अभय कुमार गुप्ता जी बिल्कुल सही है। अब समझने का प्रयास करिएगा क्या कह रहा है। In this figure of speech two opposite qualities are added to the same thing, यानी इस FIGURE OF SPEECH में हम एक ही व्यक्ति या वस्तु के दो परस्पर विरोधी गुणों को दर्शाते हैं। दो परस्पर विरोधी गुण को, जैसे हम एक में पढ़ रहे थे लव इज लाइफ, तो वहां metaphor था। फिर पढ़े love is, love is blind, वहां पर्सनिफिकेशन था, क्योंकि अंधा होने का काम निर्जीव का, सजीव का होता है। लेकिन अब हम कहें कि love is a sweet poison, मान लीजिए हमने लिखा love is a sweet poison, sweet poison, तो आप देखेंगे प्रेम एक मीठा जहर है। तो प्रेम की ही दो परस्पर विरोधी गुण, एक मीठा और एक पॉइजन। अगर मीठा है तो जहर कैसा, जहर है तो स्वीट कैसा। यानी एक ही व्यक्ति या वस्तु के दो परस्पर विरोधी गुणों को दर्शाने वाले। जी, love is a bitter sweet, बिल्कुल सही। लव एक कड़वा मिठाई है। जी सर, टू का spelling two two T two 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 two, अच्छा ये देखो ये ऑपोजिट थोड़ा दूर हो गया है, टू में से ये यहां आना चाहिए था, ठीक है, दूर हो गया, उतना तो आप लोग समझ सकते हो मेरे भाई। जी बात समझ में आ रहा है आप लोगों को? जैसे हम कहते हैं he is regularly irregular, he is regularly irregular. अगर आप इस बात पर ध्यान दें तो हम कहेंगे ही इज रेगुलरली इरेगुलर, वह नियमित रूप से अनियमित रहता है। ही इज रेगुलरली इरेगुलर, वह नियमित रूप से अनियमित रहता है। बताओ जब नियमित है तो अनियमित कैसा, अनियमित है तो नियमित कैसा। अच्छा है वो ये मान लीजिए कि तीन तीन दिन पर अनियमित रहता है, यानी वह ही इज रेगुलरली इरेगुलर। या कभी कभी एग्जाम्पल तो ऐसे भी बोलते हैं, जैसे अगले साल the character of a happy life आपका इंटरमीडिएट में एक चैप्टर था, उसमें की एक लाइन है and having nothing he hath all, उसके पास कुछ न होते हुए भी सब कुछ था। हम कहते हैं कि and having nothing he hath all, उसके पास कुछ न होते हुए भी सब कुछ था। जैसे हम कहें life is a bitter sweet, जीवन एक कड़वी मिठाई है। जीवन क्या है? हाँ, जैसे हम कहते हैं कि a boy is regularly irregular, बिल्कुल सही है भाई, बिल्कुल सही। He is a open, it is a open secret, बिल्कुल सही। विशाल तो कमाल कर दिया आप आज आपने, अभय और विशाल दोनों इंटर के बच्चे लगातार जुड़े हुए हैं जी। It is a open secret, यह एक खुला रहस्य है। ये क्या है? खुला रहस्य है। जैसे हम आपको कह सकते हैं कि जितने भी लोग जुड़े हुए हो, जैसे he was feeling sweet pain, उसे मीठा मीठा दर्द महसूस हो रहा है, वह मीठा मीठा दर्द महसूस कर रहा है। तो बताइए स्वीट आ पेन, मीठा भी और दर्द भी, तो इसमें क्या है, एक ही व्यक्ति के दो विरोधी परस्पर विरोधी गुण दर्शाए जाएंगे। अब आप एक बात समझ समझेंगे कैसे, तो देखना बाबू, जब किसी के बारे में कोई ऐसा अलंकार हो जहां बगल में दोनों विलोम शब्द दिए हुए, एक एक आ, एक का एंटोनिम दूसरा होगा, तो समझ लेना कि विरोधाभास है। एक का हाँ, dream is a sweet bitter sweet, सपना एक कड़वा मिठाई है जी, जो भी है।
तो आप एक बात का ध्यान रखना, तो पहचान कैसे जाओगे? हाँ, पहचानने का तरीका मालूम है ना? बिल्कुल, पहचानने का simple सा तरीका है कि आपको क्या करना है जी, दो परस्पर विरोधी गुण यानी विलोम शब्द अगर एक ही पास दिखाई देंगे या आर करके थोड़े दूर पर भी दिखाई देंगे जिसमें एक ही व्यक्ति के दो परस्पर विरोधी, एक अच्छा एक बुरा, तो उस कंडीशन में उसे विरोधाभास की श्रेणी में रख देना। कितने लोग समझ गए मेरी बात को? हेलो दीपक भैया, good evening sir, good evening. चलिए बताइए कितने लोग समझ गए? समझ गए? चलिए पांचवा हो गया हमारा, अब छठवा की तरफ बढ़ते हैं। बस एक दो और बचा, उसके बाद राइम स्कीम बता दूंगा, क्योंकि इंटरमीडिएट में राइम स्कीम से भी प्रश्न पूछे थे, दसवीं में भी राइम स्कीम से प्रश्न पूछते हैं, नौवीं ग्यारहवीं में तो पूछते ही हैं। चलिए चलिए बाबू, जितने भी लोग जुड़े हुए हैं सभी लोगों से ये मैं बस यही बार बार कहना चाहूंगा कि आपका दस मिनट आपके लाइफ में बड़ा सा चेंजिंग ला सकता है। मेरा क्या है, आप अगर आप घर बैठेंगे तो भी पढ़ेंगे नहीं, क्योंकि त्योहारों का माहौल है। वीडियो देखते रहिए, सुनते रहिए, क्या पता कुछ बड़ा परिवर्तन ही हो जाए जी। चलिए अगला है hyperbole. क्या है बाबू? Hyperbole. हाँ, अतिशयोक्ति, अतिशयोक्ति, अतिशयोक्ति। हम कह सकते हैं कि in the in hyperbole, hyperbole things are shown as greater or less, things are shown as greater or less, as greater or less, better or worse, better or worse than they really are, than they really are, than they really are. थोड़ा सा ध्यान दे लीजिएगा, आपका अमूल्य समय है, मैं समझ रहा हूं सर, समझ गया। मैंने कहा कि in hyperbole things are shown greater or less, यानी hyperbole अलंकार में किसी वस्तुओं को बढ़ा चढ़ाकर या अत्यधिक घटाकर, खूब ज्यादा बढ़ाकर या खूब ज्यादा घटाकर, बेटर आर वर्स यानी खूब अच्छा या खूब बुरा, then they really are, उनकी वास्तविक स्थिति से दिखाया जाता है। जैसे हम कहते हैं कि लागल झुलनिया के धक्का बलम कलकत्ता पहुंच गए जी, लागल झुलनिया के धक्का बलम कलकत्ता पहुंच गए। ये बताइए अगर झुलनी से धक्के लग जाए तो कलकत्ता पहुंच जाएंगे? संभव है ना। तो ये अत्यधिक बढ़ा चढ़ाकर पेश किया गया है। In hyperbole things are as shown greater or so later worse, ठीक, बिल्कुल यही डेफिनेशन मैंने भी लिख दिया। हाँ, अभय जी बता रहे हैं कि Belinda smile and all the world are gay. जी, रानी बिलिंडा मुस्कराई और पूरा संसार खुश हो गया। बताइए, इंग्लैंड में मुस्कराई होंगी, हम भारतीय पते नहीं चला होगा वो कैसे हंस रही हैं, मुस्करा रही हैं या दांत चिया रही हैं, जो भी। तो हम लोग क्या करेंगे, उनके मुस्कराने पर पूरा लोग संसार खुश हो जाएगा। ये अतिशयोक्ति है। जैसे ten thousand I saw at a glance, जी कौन है जी, ten thousand at a glance, यानी दस हजार को मैंने एक ही झलक में देख लिया। यानी ten thousand at a glance, ten thousand at a glance कहने का मतलब है कि मैंने दस हजार को एक ही, हाँ, she weeps ocean of tears. हाँ, ओलिविया का एक स्टेटमेंट है, विलियम शेक्सपियर लिखते हैं, बहुत सही आप कह रहे हैं, अभय कुमार गुप्ता और विशाल दोनों लोग एक ही बात लिख रहे हैं, बस टेंस का फर्क है। ओलिविया क्या होती है, जब वायला जब जाती है बन के सेबेस्टियन और उसके घर ओलिविया के, तो ओलिविया वायला एक्सप्रेस करती हैं, शेक्सपियर इसके माध्यम से एक्सप्रेस करते हैं कि she wept ocean of tears, वह इतना रोई है कि आंसुओं का समुद्र बन गया उसके रूम में, आंसुओं का समुद्र बन गया है, समझ रहे हैं, आंसुओं का समुद्र बन गया है जी। यानी हम कहें मैकबेथ की एक लाइन है जी, मैकबेथ की एक लाइन है कि all the perfumes of Arabia will not sweeten this little hand, all the perfumes of Arabia will not sweeten this little hand. माने अरब देश के सभी सेंट को ला दिया जाए, अरब देश के सभी सेंट को ला दिया जाए तो लेडी मैकबेथ के हाथ में लगे उस खून के बदबू को मिटाया नहीं जा सकता। देखिए कितनी बड़ी बात कह दी। अब बताइए ना, एक वो खाली फॉग अगर इधर उधर कर दिया जाए तो आप पंडोहा में से नहा के आए हो तब भी आप खुशबू देने लगेंगे। लेकिन देखिए कितनी बड़ी बात बोल दी कि all the perfumes of Arabia will not sweeten this little hand, अरब देश के सभी सेंट को ला दिया जाए तभी उनके हाथ में लगी उस बदबू को मिटाया नहीं जा सकता है। जैसे rivers of flood, rivers of blood flowed in the battle, यानी युद्ध क्षेत्र में, हाँ, she weeps ten thousand I saw a glance, ठीक है बिल्कुल, ये डफोडिल्स विलियम वर्ड्सवर्थ की एक कविता है, उसकी लाइन है ten thousand I saw, ten thousand saw at a glance, माने दस हजार डफोडिल्स उन्होंने एक ही बार में देख लिया, ये अतिशयोक्ति थी। इसके अलावा rivers of flow blood flowed in the battle, यानी युद्ध क्षेत्र में खून की नदियां बह गई। मेरी बात समझ रहे हैं? एक आध दो एग्जाम्पल जो बच्चे अगर देखना चाहते हैं एग्जाम्पल के माध्यम से, तो हम कहेंगे जी लिख लेंगे हम लोग कि आप लोग पढ़े होंगे एक बेहतरीन एग्जाम्पल हाँ, कुछ बच्चे कहते हैं जी सर लिख दीजिएगा। I have not seen him for ages, I have not seen him for ages, माने मैंने उनको युगों से नहीं देखा। बताइए, 10 साल, 15 साल, 30 साल की उम्र हुई, आ युगों से नहीं देखा, इतना बढ़ा चढ़ा के बोल रहे हैं। ऐसा होता है कि नहीं होता है? होता है कि नहीं होता? सही सही बताइए जी। जैसे मान लीजिए, हाँ, I have a million things to do today, I have a million things to do today, माने मुझे आज करने के लिए करोड़ों चीजें हैं, मुझे आज करने के लिए करोड़ों चीजें हैं। ऐसा बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हाँ, तो ये बताइए कोई करोड़ों चीज कर देगा? 5 गो 6 गो चीज में तो दिक्कत आ जाएगी। जैसे हम ये कह सकते हैं the car went faster than the speed of light, यानी जो कार इतना तेज गई है ना कि प्रकाश की चाल से भी उसकी चाल अधिक थी। ये संभव है जी? अतिशयोक्ति है कि नहीं है? है ना? हाँ बिल्कुल, मेरे प्यारे बच्चे कह रहे हैं कि है। समझ में आ गया हो तो बताइए। हाँ, समझ में आ गया हो तो बताइए, आगे बढ़ जाऊं। समझ में हो गया हो तो बताइए, आगे बढ़ जाऊं। आज की क्लास अंतिम पड़ाव की तरफ बढ़ रही है, बस एक, अ, पढ़ाऊंगा और उसके बाद अगर बच्चा डिमांड करेगा कि सर ये वाला एग्जाम पर अलंकार पढ़ाइए तो उसको भी पढ़ा दूंगा। एक दो तो जैसे आप श्लेष पढ़ेंगे, मैं बताया हूं श्लेष, जैसे अक्सर बच्चा पूछ देता है कि मुझे जान जान कह के मेरी जान ले गए, चाहे कुछ बच्चे ऐसे पूछ लेते हैं जी। भोजपुरी में एक बच्चा पूछ दिया था हमसे एक दिन स्कूल में कि सर मुड़ी से मार मार देहिया देला थूर, बाकी तो समझ ही रहे हो, कहने लायक बात है नहीं, इसलिए थोड़ी सी बातें अब सबके तरह हम लोग रेंज को रखेंगे नहीं, तो बाबू थोड़ा सा आप सहयोग देते रहेंगे तो हम लोग बेहतर पढ़ जाएंगे, मेरा वादा है, दावा है। समझ में आ रहा है, जो बच्चे पढ़ रहे हैं बहुत ही अच्छा लग रहा है। चलिए अब हम पढ़ेंगे ओनोमोटोपोइया। ओनोमोटोपोइया बहुत ही simple है। ओनोमेटोपोइया, पोइया जिसको हम कहते हैं ध्वनि सूचक। बहुत से बच्चे तो ऐसे होते हैं जी, उनकी स्पेलिंग में गलत हो जाती है। जैसे ओनोमेटोपोइया लिखा जाता है, पी के बाद ओ होता है, ई आई ए होता है, ठीक है। हाँ, in this figure of speech, in this figure of speech the sound sound suggest the sense or meaning, the sound suggests The sound suggest sense, the sense are the meaning, sense और मीनिंग। जी, कहते हैं कि इस अलंकार में शब्द की आवाज से अर्थ का बोध होता है। बहुत simple है। इस अलंकार में शब्द की आवाज से, I am going to America, ये क्या है जी? इस अलंकार में शब्द की आवाज से अर्थ का बोध होता है। जैसे साधारणतः अगर इसकी बात करें तो भिन्न भिन्न पशुओं की, पक्षियों की, वस्तुओं की आवाज। जैसे हम कहें कि उसकी पायल की झनकार, तेरी रेशमी पाजीब के झनकार के सदके, सुने हो ना गाना, तो जो उसके पायल की झनकार थी उसकी आवाज। जैसे हम कहें कि महाराणा प्रताप का जो तलवार था उसके खनखनाने की आवाज, जी, इन रेशमी चूड़ियों की झनझनाने की आवाज, समझ रहे हो, कैट के मिमियाने की आवाज, म्यू म्यू करने की आवाज, कुत्ते की भौंकने की आवाज, बंदूक के, जी, बंदूक के एक तड़ाक की आवाज, क्रैकर्स की आवाज, पटाखे की क्रैकर्स की आवाज। जैसे हम कहें कि बीज हम, बीज हम यानी मधुमक्खियों के भुनभुनाने की आवाज, स्नेक, स्नेक हिस यानी जो शेर, अ, सांप होता है उसके फुफकारने की आवाज, कुकुज कू कोयलों की कू कू करने की आवाज, कैट्स म्यू बिल्लियों के बोलने की आवाज, समझ रहे हो। जैसे हम कहें murmuring of thunder, innumerable bees यानी असंख्य मधुमक्खियों के भुनभुनाने की आवाज, ये से, ये snake hisses in the brush, बस यानी झाड़ियों में सांप के फुफकारने की आवाज, I babble on the pebbles कंकड़ों की कलकल की आवाजें, जो नदियों की कलकल की आवाजें होती हैं। I heard the water lapping on the crag, मैंने देखा, अ, जो पानी की उछलने की आवाज होती है, चटाक चटाक छपाक छपाक जैसे भी, वो सारी चीजें, इनसे आवाज का बोध होता है। क्या बोध होता है? The snake hiss, the cat mews, the dog barks, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही जा रहे हैं बाबू। वॉइस का बोध होता है, बिल्कुल वॉइस का ही बोध होता है। राजा गुप्ता आ गए हैं, बहुत से बच्चे लगातार जुड़ते जा रहे हैं, बहुत ही अच्छा लग रहा है। कोई दिक्कत है किसी को? जी, बहुत से बच्चे लगातार जुड़ते जा रहे हैं, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, आप सभी लोग साथ निभा रहे हैं लगातार, बहुत ही अच्छा लग रहा है जी। जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं, मैं बताऊं जी, जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं उन सबके द्वारा मैंने एक चीज देखा। आप लोगों को मैं बता दूं कि जितने भी बच्चे हम लोगों के साथ जुड़े हुए थे या जुड़े हुए हैं, अगर आपको FIGURE OF SPEECH पहचानना आता है तो कोई बात नहीं, अगर नहीं पहचानना आता है तो भी बताइएगा जी। जिन लोगों को FIGURE OF SPEECH पहचानने का ढंग नहीं आ रहा है वो लोग भी मुझसे बताएं। हाँ चलिए, चलिए मेरे बाबू, कोई अगर किसी को दिक्कत हो रही हो तो बताइए। हाँ, गुनगुनाने की आवाज, गाने की आवाज, सब कुछ, सब में क्या होता है, सब में वही होता है बाबू। चलिए, मैं अगर आप लोगों की कुछ परीक्षाएँ लेना चाहूँ तो क्या आप लोग रेडी हैं? द बर्ड ट्विटर्स, चिड़िया की चहचहाने की आवाज, बिल्कुल सही। चलिए एपोस्ट्रोफी बता दें जी। चलिए, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर जी पूछ लीजिए, तो चलिए हम यूपी बोर्ड में पूछे गए कुछ लाइनों की चीजें पूछते हैं। थोड़ा सा मैं जानता हूं कि आप लोगों का समय अमूल्य है, इसलिए मैं ज़्यादा तो आपको नहीं घुमाऊंगा, लेकिन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों पर थोड़ी सी मेरी बात होगी। आप सभी साथी जुड़े रहें जी। चलिए, एक शब्द पूछा है, authority forgets a dying king. ध्यान से देखिएगा, authority, authority forgets a dying king. हाँ, authority forgets a dying king, इसमें क्या होगा जल्दी बताइए, मैं सबके उसका वेट कर रहा हूं। चलिए, मैं वेट कर रहा हूं सबका। जी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अभय कुमार गुप्ता बिल्कुल सही हैं, आयुष सही हैं, श्रेया, अफरोज आलम, सब लोग सही हैं। वाह शाबाश। चलिए एक क्वेश्चन और पूछा था, a thing of beauty is joy forever. A thing of beauty, beauty is a joy forever, joy forever ji, a thing of beauty is joy forever. Hmm, हम्म। Metaphor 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 metaphor. देखिए बाबू, चूंकि ये लाइन जो है थोड़ा सा असल में देखा जाए तो एपिग्राम की लाइन है। अब है ध्यान से देखना बाबू, तुम लोगों के लिए तो अति आवश्यक है। एपिग्राम की लाइन है। एपिग्राम समझते हैं जी, सुक्ति बोलते हैं, सुक्ति सुने हैं, सुक्ति कोटेशन वाक्य, एपिग्राम की लाइन है, ठीक है। और आमतौर पर दसवीं के, बारहवीं के बच्चे इसको metaphor लिख देते हैं, metaphor, ठीक है। और बच्चों की बात माननी भी पड़ती है क्योंकि ये सिलेबस में है नहीं एपिग्राम। एपिग्राम क्या होता है, तो हम कहेंगे कि an epigram is a brief pointed saying frequently introducing antithetic ideas which excited हम कह सकते हैं कि सरप्राइज आर अरेस्ट अटेंशन। जैसे thing of beauty is joy for ever, यानी एपि-, एपिग्राम एक ऐसा कथन होता है जिसमें दो विपरीत विचारों को इस तरह व्यक्त किया जाता है कि वे अपनी ओर एक दूसरे का ध्यान आकृष्ट करें। माने यहाँ देखो एक थिंग ऑफ ब्यूटी जो है वो सदैव के लिए आनंद देने वाली बात है, और जी सुंदरता की वस्तु जो होती है कभी खत्म नहीं होती है, इसलिए ये बात कही गई है इसमें। तो एपिग्राम असल में होगा, अगर आप रिपीट करता है तो एपिग्राम लिखेंगे, और अगर आप उस समय भूलते हैं तो metaphor थोड़ा थोड़ा झलक है, लेकिन पूरी तरीके से metaphor की झलक इसमें है नहीं, ठीक है जी। कोई दिक्कत हो किसी को तो बताइएगा। दिख रहा है सबको? सर पापा के फोन आ गया था, कोई बात नहीं, इंपॉर्टेंट चीजें मिस नहीं होनी चाहिए, चाहे किसी का फोन आए, अगर फोन लेट हो तो आप लोग देख लीजिएगा। चलिए राइम स्कीम की बात करते हैं थोड़ा सा जी। अभी आप लोग जितने भी जहां से भी जिस लाइन का FIGURE OF SPEECH पूछना चाहें आपका स्वागत है, आप लोग पूछेंगे तो मैं उसको कायदे से समझाऊंगा। अब चूंकि मैं इतना ज्यादा FIGURE OF SPEECH होता है कि मैं सब तो आपको नहीं बता सकता, लेकिन जो आप पूछोगे ना मैं उसके नजदीक तक पहुंचने का प्रयास करूंगा, ठीक है। क्योंकि सेशन लंबा हो रहा है इसलिए मैं थोड़ा सा पहले ये बता लूं, क्योंकि बहुत से बच्चे दसवीं और बारहवीं में मैंने देखा तीन तीन सेट में पूछा गया था राइम स्कीम। राइम स्कीम क्या होता है पहले समझ लेना। राइम स्कीम मीन्स होता है तुकांत। क्या होता है बाबू? तुकांत। आज तो ये बोर्ड बिल्कुल काम नहीं कर रहा है जी। राइम स्कीम मीन्स होता है, स्कीम मीन्स होता है तुकांत। तुकांत यानी जो अंत में तुक के साथ अंत होता है, जी, अंत में जो तुक के साथ अंत होता है उसे तुकांत कहते हैं। जैसे अगर मान लीजिए हम एक छोटी सी पोएम लिखते हैं, into the sunshine full of the light, full of the light leaping and flashing, बिल्कुल मैं छोटा जान के जल्दी लिख रहा हूं, from morn, from morn till night, ठीक है। तो देखिए बाबू, आप इस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, बस तो खत्म कर रहे हैं, बस दो, दो मिनट और लेंगे बस। बच्चों को ये लास्ट हेडिंग है बाबू। देखना, राइमिंग स्कीम क्या होता है कि अंतिम शब्दों को जोड़ना होता है, अंतिम शब्दों को जोड़ना होता है। यानी अंतिम शब्द को जो पहला शब्द जो कि दसवीं में पहले पूछता था तो हम क्या करते थे, जो जिसके तरफ अंत देता था, माने जो अंतिम शब्द का, जैसे लाइट, आइट आ रहा है ना, नाइट, आइट आ रहा है ना, तो ये एक तरह का है। साइन और फ्लैशिंग ये अलग अलग है। तो अगर हम कोई देखिएगा, आपको ध्यान देना है कि पहले शब्द को आप दसवीं और बारहवीं में दोनों तरीके से ए बी ए बी करके आएगा, तो पहले शब्द को ए माना जाता है, ठीक है। और जो इसके तरह लड़ गया, माने इसी के तरह अंतिम शब्द दे रहा हो तो इसको लड़ गया तो इसको भी ए मानिए, और नहीं लड़ा तो बी मानिए, ठीक है। अब यहाँ बी मान लिए और तीसरा देखेंगे तो पहले दूसरे में से किसी की तरह लड़ेगा तो उसी का नाम रख देंगे। तो sign into the sun sign और यहाँ लाइट, लाइट और फ्लैशिंग, ये तीनों अलग हो गया तो इसको सी मान लिए। इसको देखिए, लाइट इन तीनों में से किसी की तरह लड़ रहा है तो सनशाइन की तरह नहीं लड़ रहा है, लाइट की तरह लड़ रहा है तो इसको हम ए मान लेंगे। तो इसका राइम स्कीम क्या हो जाएगा, ए बी सी ए। क्या हो जाएगा बाबू इस कोटेशन का, ए बी सी ए। बात समझ में आ रही है आप लोगों को? एस आर नो में बताइए, क्योंकि बस पचास एम बी मेरे मोबाइल में बचा है जी। ए बी सी ए, बहुत बढ़िया Shreya, very good. Is the poetic devices used in a line in saved some part and saved some part. अच्छा, अभय पूछ रहे हैं what is the poetic device used in line. तो देखिए बाबू अभय, इसमें ना एलाइट्रेशन है, जो आप पूछ रहे हैं, समय कम है थोड़ा सा, हाँ एलाइट्रेशन है। एलाइट्रेशन क्या होता है, अनुप्रास अलंकार सुने हैं ना आप लोग कि सिसवा के सिसवानी में सस्सी शर्मा सवा के सतुआ शान शान सटक सटक सटकावत रहली, ध्यान है आ? कि सिसवा के सिसवानी में सस्सी शर्मा सवा के सतुआ शान शान सटक सटक सिटका सटकावत रहली, सुने हो? छठू के छानी पर छह गो छछुनर छह दिन से छुछुआत रहली सन। ऐसे चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदी के चम्मच से चांदनी रात में चटनी चटाई, ये सब अलाइट्रेशन होता है ना। तो वही सेम चीज है, सेव्ड सम आ गया, दो शब्द लड़ जाते हैं एक ही बात, ठीक है, तो उस पहले अक्षर जो उसमें होता है अलाइट्रेशन होता है। अब है जवाब दीजिए, जी ए बी सी बी बिल्कुल सर, कहाँ? हाँ A B C B, sorry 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 sorry, A B C B, very good very good बाबू, thank you thank you. A B C B था हमने, A B C, nice example जी, समझ में आ गया जी। अब है पूछे हैं आप पोएटिक डिवाइस और आवाज नहीं आई आपकी, जल्दी बताइए क्योंकि अब, अब हमको नहीं लगता है आज लाइव बीच में ही कट जाएगा, ठीक है जी। एलाइट्रेशन वह होता है जिसमें वर्णों की आवृत्ति, शब्दों की आवृत्ति बार बार होती है, एक ही शब्द की बार बार, जैसे तरण तरुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए, कह सकते हैं ना हम लोग आराम से।